नारी शक्तियों को भगवान ने इतना सहनशील बनाया है, पुरुषों के अंदर वो सहनशीलता नहीं होती। तो जब माता समझ गई कि भोले बाबा ने जब हमें ही छोड़ने का निर्णय कर लिया, तो तुरंत ही भोले बाबा के चरणों में गिर गई। भोले बाबा तुम जीते मैं हारी। भोले बाबा बहुत ही भोले भाले हैं, प्रसन्न हो जाते हैं और गौरा मैया से कहते हैं, अब बात बताओ कि आखिर ऐसी कौन सी बात हो गई थी कि तुम इतनी नाराज थी। आप लोग अंदर जाइए, आप इतनी नाराज क्यों हो गई थी? तब गौरा मैया कहती हैं कि सबसे पहले तो आप हमें ये बताओ कि आप मुझसे प्रेम करते हैं या नहीं। भोले बाबा कहते हैं, ये भी कोई पूछने की बात है? अरे मैं तो अपने प्राणों से भी ज्यादा तुमसे प्रेम करता हूं। गौरा मैया कहती हैं, तो अमर कथा क्या है ये? भोले बाबा कहते हैं, अमर कथा के बारे में तुम्हें कैसे पता चला? बोले आप तो मुझे ये बताइए कि अमर कथा किसे कहते हैं। भोले बाबा ने ध्यान लगाया और समझ गए कि वो ब्राह्मण आया होगा, उसी की आदत है इधर का उधर करने की। ऐसा बोल के भोले बाबा समझ गए। बोलने लगे, पार्वती जी यदि अभी अमर कथा नहीं सुनाई तो अब सुना देंगे। बोले ठीक है। अमर कथा के लिए बोले कैलाश पर्वत की ऊपर की शिला पर जाते हैं। ऊपर की शिला पर भगवान भोलेनाथ और पार्वती जी बैठते हैं। अब देखिए ध्यान से कथा सुनेंगे, अमर कथा की ये कथा है। भगवान भोलेनाथ ऊपर शिला पर बैठे हैं, पार्वती मैया बैठी हैं। भगवान भोलेनाथ ने पहली ताली बजाई। भगवान भोलेनाथ ने पहली ताली बजाई, पूरे पशु पक्षी जो भी थे कैलाश पर्वत से बाहर चले गए।
पूरे पक्षी उड़कर कैलाश पर्वत के बाहर चले गए। भोले बाबा ने जब दूसरी ताली बजाई तो भोले बाबा का त्रिशूल कैलाश पर्वत की तीन परिक्रमा करके वापस आ जाता है। वह यह देखता है कि कैलाश पर्वत में कोई छिपकर तो नहीं बैठा, कोई नहीं है। भोले बाबा देख लेते हैं कि कोई नहीं है कैलाश पर्वत पर। अब जब उन्होंने तीसरी ताली बजाई, सुगंधित हवा बहने लगी, बहुत ही सुगंधित वातावरण हो गया। अब भोले बाबा बोले कि पार्वती जी, अब मैं कथा आरंभ करता हूं। और देखिए, जब ये कथा होती है तो निद्रा रानी आती ही है, और जिसको नींद आ गई वो अमर नहीं हो पाता। बोले ठीक है। पार्वती जी से बोले कि जब मैं कथा कहूं, हो सकता है कथा कहते कहते मेरे नेत्र बंद हो जाएं, मैं मगन हो जाऊं कथा में, तो तुम बोलते रहना हूं स्वामी हूं स्वामी। पार्वती जी ने कहा ठीक है, इससे मुझे ये पता चलता रहेगा कि पार्वती जी सोई नहीं है, जाग रही हैं। भगवान भोलेनाथ कथा कहने लगते हैं, माता पार्वती हूँ स्वामी हूँ स्वामी हूँ का देती जा रही हैं, भगवान भोलेनाथ कथा कहते जा रहे हैं। अब उसी समय कल्प वृक्ष पर एक तोते का अंडा रखा हुआ था। जैसे ही अमर कथा शुरू होती है, वो अंडा धीरे धीरे फूटने लगता है। उसमें से तोते का छोटा सा बालक निकल आता है। भगवान भोलेनाथ कथा कहते जा रहे हैं, माता पार्वती बोलती है, हूँ स्वामी हूँ स्वामी। आप सभी लोग भी हुंका देते जाएंगे, क्योंकि अमर कथा बहुत ही सौभाग्यशालियों को सुनने मिलती है। तो ध्यान रखना किसी की झपकी ना आए, क्योंकि अमर कथा का ये विधान है, जब ये कथा होती है तो एक झपकी तो आ ही जाती है। और वो बहुत ही सौभाग्यशाली होते हैं जिन्हें एक भी झपकी नहीं आती। तो भोले बाबा कथा कहते जा रहे हैं, माता पार्वती जी कह रही हैं, हूँ स्वामी हूँ स्वामी। अब हूँ स्वामी हूँ स्वामी करते करते माता पार्वती की नींद लग जाती है। भोले बाबा सुनाते जा रहे हैं। अब देखिए, तोता की एक आदत होती है, वो जो कुछ भी सुनता है बहुत जल्दी सीख जाता है। तो तोता सुनता जा रहा था, हूँ स्वामी हूँ स्वामी। जैसे ही पार्वती जी को नींद आती है तो उनकी जगह वो तोते का छोटा सा बच्चा बोलता है, हूँ स्वामी हूँ स्वामी। कथा चलती जाती है और जब अमर कथा पूरी हो जाती है, भगवान भोलेनाथ अपने नेत्र खोलते हैं तो देखा तो पार्वती मैया सो रही थी। भोले बाबा जैसे ही उठे बोलने लगे, पार्वती जी क्या आप सो गई थी? बोले हाँ स्वामी, हमसे गलती हो गई, हम सो गए थे। तो फिर ये हूँ स्वामी का हुंकारा हुंकारा कौन दे रहा था? बोले स्वामी मुझे तो नहीं पता। अब जैसे ही भोलेनाथ ने इधर उधर नजर दौड़ाई तो कल्प वृक्ष के ऊपर देखा कि एक तोते का छोटा सा बालक कथा सुन रहा है। भगवान भोलेनाथ को बहुत क्रोध आ गया। उन्होंने ये समझा कि ये पहले से ही बैठकर कथा सुन रहा है। भगवान भोलेनाथ गुस्से में अपना त्रिशूल लेकर उसके पीछे भागते हैं। वो छोटा सा बालक उड़ते उड़ते तीनों लोक चौदह भवन में उड़ता फिरता है, रक्षा करो रक्षा करो, लेकिन उसकी कोई भी रक्षा नहीं करता। कौन भगवान भोलेनाथ से बैर मोल ले। अब देखिए, कहा गया है कि जब राक्षसों से कोई कष्ट मिलता है तो हमारी रक्षा देवता करते हैं, और जब देवताओं से ही कष्ट मिले तो हमारी रक्षा कौन करेगा? भोले बाबा देवता हैं, उनसे उस बालक को अब कौन बचाएगा? क्योंकि देवताओं ने भी, किसी ने भी आगे आके उसकी रक्षा नहीं की। अब देखिए, जब राक्षसों से संकट आता है तो देवता रक्षा करते हैं, और जब देवताओं से ही संकट आ जाए तो कौन रक्षा करता है? ब्राह्मण देवता रक्षा करते हैं। बोलिए ब्राह्मण देवता की
जय हो।
तो देखिए, जब उस छोटे से तोते के बालक की किसी ने रक्षा नहीं की तो वह बालक उड़ते उड़ते पृथ्वी पर आया और वेद व्यास जी के यहाँ जा पहुंचा। थी भगवान भोलेनाथ पीछे पीछे दौड़ते जा रहे थे। जैसे ही वो बालक वहां पहुंचा, उनकी पत्नी ने उबासी ली और बालक ने उनके मुंह में से प्रवेश करके गर्भ में चला गया। अब भोले बाबा बहुत ही गुस्से में पहुंचे। बोलते हैं वेद व्यास जी से कि जो बालक आया था वो कहाँ है? वेद व्यास जी ने कहा, मेरी पत्नी ने उबासी ली और वो तो पेट में चला गया। लेकिन प्रभु आप इतने क्रोधित क्यों हो रहे हैं? पहली बार तो मुझे दर्शन दिए और इतने क्रोध में। भोले बाबा बोलते हैं, मुझे ये तुम्हारी बातें नहीं सुनना, मुझे सिर्फ ये बताइए कि अब वो बालक जब नौ महीने बाद पैदा होगा तब तक मैं यहीं अपनी आसन जमा के बैठ जाता हूं। वेद व्यास जी कहते हैं कि भोले बाबा, अरे उस बालक ने ऐसा क्या अपराध कर दिया जो कि आपको इतनी गुस्सा आ रही है? भोले बाबा बोलते हैं, वो चोरी करके आया है। वेद व्यास जी कहते हैं, भोले बाबा चोरी और आपके घर से, ये तो कुछ समझ में नहीं आया।
अरे वो आपके यहां से क्या चुरा लेंगे? सुबह का तो आपको शाम को खाने को नहीं है, कुछ है ही नहीं आपके पास, वो क्या चुरा लेगा? भोले बाबा कहते क्या? बोले मैं ये कह रहा हूं कि आप तो बिना मांगे ही दे देते हैं, फिर वो आपके यहां से क्या चुराएगा? अरे फिर और यदि भांग धतूरे की चोरी कर भी ली तो उसके ऊपर इतनी ज्यादा गुस्सा। भगवान भोलेनाथ ने कहा अरे भांग धतूरे की बात होती तो कोई बात नहीं, उसने अमर कथा चुराई है। वेद व्यास जी कहते हैं भोलेनाथ तभी तो आपका नाम भोले बाबा पड़ा। अरे जब उसने अमर कथा सुन ली है तो वो कैसे मरेगा? अब तो वो अमर हो गया। और यदि आप उसे मारते भी हैं तो आपकी अमर कथा झूठी हो जाएगी। भोले बाबा कहते हैं चलो अब मैं उसे मार नहीं सकता तो उसे बंदी तो जरूर बना सकता हूं। ऐसा कहकर भोले बाबा वहां आसन जमाकर बैठ गए, समाधि ले ली और बोले एक वर्ष के बाद मैं समाधि से उठूंगा और इस बालक को लेकर चला जाऊंगा। अब एक वर्ष हो जाता है, भोले बाबा उठते हैं, बोलते हैं वेद व्यास जी मुझे वो बालक दे दो। वेद व्यास जी ने कहा कि तुम तो बालक की बात करते हो, अभी तो उस बालक के अंग भी विकसित नहीं हुए हैं। बोले एक वर्ष बाद? बोले हाँ। सुखदेव जी अंदर बैठे हुए हैं गर्भ के अंदर, वो सारी बातें सुन रहे हैं। वो कहते हैं कि अरे भोले बाबा आपने समाधि भी ली तो वो भी इतनी कंजूसी के साथ, सिर्फ एक वर्ष की। अरे मैंने समाधि ली है पूरे पूरे सोलह वर्षों की, मैं सोलह वर्षों तक गर्भ से बाहर नहीं आऊंगा। सोलह वर्षों तक वह तोते का बालक गर्भ में ही रहा। जब साढ़े पंद्रह साल हो गए, उनकी माता को बहुत कष्ट हो रहा था, तब भगवान विष्णु वहां पर आते हैं।
और गर्भ के बाहर से बोलते हैं कि अब आप बाहर आ जाइए, देखिए बाहर की दुनिया कितनी सुंदर है। बालक अंदर से बोलता है, इसीलिए तो मैं बाहर नहीं आ रहा हूं, क्योंकि आपकी इस सुंदर दुनिया में जो आता है वो फंस ही जाता है। भगवान कहते हैं आपको आना तो पड़ेगा बाहर। तो वो बोलते हैं कि भगवान आप अपनी मोह माया को रोक लीजिए तो मैं बाहर आता हूं। भगवान ने कहा ऐसा तो नहीं हो सकता, पर फिर भी मैं एक क्षण का सौवां हिस्सा जो होता है उतनी देर को मोह माया को रोक लूंगा, तब आप बाहर आ जाइए। अंदर तोते का बालक पूरी तैयारी कर लेता है बाहर आने के लिए, और जैसे ही भगवान ने मोह माया रोकी और उनका जन्म हो जाता है। बोलिए सुखदेव जी महाराज की। सुखदेव जी महाराज का जन्म होता है और देखिए जन्म लेते ही जब वो सोलह वर्ष गर्भ में रहे हैं तो छोटे से बालक तो है नहीं है, जन्म लेते ही वो वृंदावन की तरफ चले जाते हैं। जैसे ही वृंदावन की तरफ गए, उनके पिताजी उनके पीछे पीछे भाग रहे हैं, क्योंकि सुखदेव जी ने मोह माया पहले ही बोल दिया था कि रोक लेना तभी मैं जन्म लूंगा। सुखदेव जी आगे आगे जाते हैं, उनके पिता पीछे पीछे जा रहे हैं, और जैसे ही एक जंगल में पहुंचते हैं तो सुखदेव जी की तरफ से जवाब पेड़ और पत्ते दे रहे हैं कि वो बहुत ही माया मोह से बिल्कुल अलग हैं। आपका बालक सबसे बड़ा बैरागी है इस संसार में। ऐसा कहकर सुखदेव जी चले जाते हैं वन वनांतरों की तरफ, वृंदावन की तरफ। उनसे बड़ा बैरागी कोई नहीं होगा। अब देखिए सुखदेव जी चले जाते हैं और सुखदेव जी जैसा गुरु सब कोई को नहीं मिलता। उन्होंने सिर्फ सात दिन में राजा परीक्षित को भगवान से मिला दिया था। तो जो भी गुरु बनाए बहुत ही सोच समझकर गुरु बनाना चाहिए। तो आइए हम सब लोग मिलकर गुरु जी की वंदना गाते हैं सुखदेव जी महाराज के लिए। गुरु रे ब्रह्मा गुरु रे विष्णु गुरु रे देवो महेश्वरा, गुरु रे साक्षात परः ब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः। गुरुदेव शत शत करूं चरण वंदन, करो कृपा ऐसी कटे कष्ट बंधन, कटे कष्ट बंधन। गुरुदेव शत शत करूं चरण वंदन, करो कृपा ऐसी कटे कष्ट बंधन, कटे कष्ट बंधन। गुरुदेव शत शत। हृदय में हमारे जले ज्ञान दीपक। हरे नाश तम का सदा ज्ञान दीपक। हरे दुख सागर में जीवन की नैया, उतारो हमें हम करें कोटि वंदन, करें कोटि वंदन। गुरुदेव शत शत करूं चरण वंदन, करो कृपा ऐसी कटे कष्ट बंधन, कटे कष्ट बंधन। गुरुदेव शत शत, गुरुदेव शत शत, गुरुदेव शत शत। बोलिए गुरु महाराज की जय। जय श्री।